दुनिया में कई ऐसी दुर्लभ चीजें देखने को मिलती हैं जिन्हें देखने के बाद हर किसी को हैरान होना पड़ता है। इन दिनों एक ऐसी ही खबर लोगों की दिलचस्पी की वजह बनी हुई है। दरअसल इंडोनेशिया के एक मछुआरे ने इंसानी चेहरे वाले एक म्यूटेंट शार्क को पकड़ा है। इस म्यूटेंट शार्क को देखने के बाद कई लोग सहम गए। इंसानों के चेहरे से मेल खाने वाली इस छोटी शार्क को एक बड़ी शार्क के पेट से निकाला गया है। एक रिपोर्ट की माने तो इस शार्क को मछुआरे ने बेचने से इनकार करते हुए घर में ही पालना शुरू किया है, जिसके बाद बड़ी संख्या में लोग इसे देखने आ रहे हैं। म्यूटेंट बेबी शार्क को 48 साल के मछुआरे अब्दुल्ला ने ईस्ट नुसा तेगारा प्रांत में रोटे नादो के करीब पकड़ा था। मछुआरे के जाल में एक गर्भवती शार्क फंस गई थी, जिसके बाद उसने जब शार्क को काटा तो उसके पेट से 3 छोटे छोटे बच्चे निकले। इनमें से एक का चेहरा इंसानों की तरह दिख रहा था। अब्दुल्ला नूरन ने कहा कि मैंने एक बड़ी शार्क को जाल में फंसा हुआ देखा। फिर अगले दिन जब मैंने शार्क को काटा तो उसके अंदर 3 बच्चे निकले। उनमें से 2 बच्चे तो अपनी मां की तरह ही दिख रहे थे, लेकिन तीसरे बच्चे का चेहरा एकदम इंसानों की तरह दिख रहा था, जिसे देखने के बाद वो खुद हैरान रह गया। इसलिए उसने बेबी शार्क को घर लाने और उसे पालने का फैसला लिया। आपको बता दें, जैसे ही लोगों के पास ये खबर पहुंची तो वो अब्दुल्ला के घर की ओर चल पड़े। यहाँ ज्यादातर लोग इस शार्क को देखना चाहते थे। इन्हीं लोगों में से कुछ ऐसे भी थे जो इसे खरीदने का मन बना रहे थे, लेकिन अब्दुल्ला ने इसे बेचने से साफ इनकार कर दिया। उनका मानना है कि इससे उनकी किस्मत बदल जाएगी।